पूरे सदन को बताना चाहता हूं कि कब पूरी स्थिति सामान्य होगी, पूरी स्थिति सामान्य हो चुकी है। देश और दुनिया में इसके लिए कई प्रकार की भ्रांतियां, कोई गलत आशा नहीं होगा, मगर फैली हुई है। तो मैं इस सदन के माध्यम से देश की जनता के सामने ये पूरी कश्मीर की सामान्य स्थिति के बारे में बताना चाहता हूँ।
गृह मंत्री अमित शाह ने 20 नवंबर को राज्यसभा में दावा किया कि भारत प्रशासित कश्मीर में स्थिति पूरी तरह से सामान्य हो चुकी है। ये पहला मौका था जब अमित शाह जम्मू-कश्मीर राज्य का विशेष दर्जा खत्म होने के बाद आधिकारिक रूप से राज्यसभा में कश्मीर के हालात पर बयान दे रहे थे। बीते कई सालों से जम्मू और कश्मीर से रिपोर्टिंग कर रहे बीबीसी संवाददाता रियाज़ मसरूर इन दावों की सच्चाई जानने की कोशिश कर रहे हैं। अमित शाह ने दावा किया कि वहां की स्थिति सामान्य ही है, इसके बारे में कई भ्रांतियां फैली हुई हैं। मैं पूरी स्थिति के सामान्य होने के बारे में बताना चाहता हूं। पाँच अगस्त के बाद से अस्पताल से लेकर स्कूल और अशांति पर रिपोर्ट करने के बाद रियाज बताते हैं कि पिछले दिनों बर्फबारी के बाद से घाटी की स्थिति सामान्य होती दिख रही थी। रियाज मसरूर अमित शाह के भाषण के दौरान श्रीनगर के लाल चौक पर मौजूद थे। कश्मीरी लोगों पर इस भाषण के असर को बताते हुए रियाज कहते हैं, बीते दिनों में यहाँ पर अनाधिकारिक हड़ताल चल रही है। दुकानें ग्यारह बजे तक खुलती थीं और इसके बाद दुकानें बंद हो जाती थीं, लेकिन बर्फबारी होने के बाद से घाटी में हालात धीरे धीरे सामान्य होने लगे थे। लोग दुकानें खोल रहे थे, लेकिन अमित शाह के भाषण के एक घंटे के बाद ही लाल चौक पर दुकानें बंद हो गईं। इसके बाद से डाउनटाउन श्रीनगर में भी दुकानें बंद हो गईं और कुछ लड़कों ने दुकानों पर पत्थरबाजी भी की। अमित शाह ने दावा किया, एक सौ पचानवे पुलिस स्टेशन से सीआरपीसी एक सौ चवालीस हटा ली गई है और पत्थरबाजी की घटनाओं में कमी आई है। रियाज मसरूर कहते हैं, ये बात बिल्कुल सही है, कश्मीर में अब उतनी पत्थरबाजी नहीं होती जितनी पहले हुआ करती थी। स्थानीय लोग बताते हैं कि इसके लिए पाँच अगस्त के बाद से साढ़े छह हजार लोगों की गिरफ्तारी जिम्मेदार है। हालांकि इनमें से पाँच हजार लोगों को छोड़ दिया गया है। यहाँ पर पथराव की घटना सिर्फ एक बार देखी गई है, जब यहाँ यूरोपीय संघ का प्रतिनिधिमंडल आया था। इस एक दिन में साठ ऐसी घटनाएं घटी थीं। अमित शाह दावा करते हैं कि पाँच अगस्त के बाद पुलिस फायरिंग में किसी भी व्यक्ति की मौत नहीं हुई है। रियाज मसरूर बताते हैं, ये बात पूरी तरह से सही है कि पाँच अगस्त के बाद अब तक पुलिस की फायरिंग में किसी की भी मौत नहीं हुई है। बीते छह अगस्त को पुलिस ने विरोध प्रदर्शन कर रहे कुछ लड़कों का पीछा किया था। इसके बाद लगभग चार पांच लड़कों ने दरिया में छलांग लगा दी थी, जिसमें पानी में डूबने की वजह से एक लड़के की मौत हो गई। वहीं सौरा इलाके में एक अन्य व्यक्ति की मौत हुई थी, जिसका नाम असरार खान था। इन्हें टीयर गैस का शेल लगा था। एक अन्य बुजुर्ग की मौत टीयर गैस के धुएं में दम घुटने की वजह से हुई थी। ऐसे में अमित शाह की बात बिल्कुल सही है। अमित शाह ने दावा किया है कि कश्मीर में हालात सामान्य हो गए हैं। उन्होंने कहा है कि व्यापार ठीक ढंग से चल रहा है, बच्चे स्कूल जा रहे हैं और अस्पताल भी सुचारू ढंग से चल रहे हैं।
बीते डेढ़ महीने में कश्मीर के अलग अलग अस्पतालों का दौरा कर चुके रियाज बताते हैं, ये सरकारी आंकड़े हैं और इन आंकड़ों पर ज़मीनी स्थिति से मिलाया जाए तो कुछ अलग तस्वीर सामने आती है। वहीं फल व्यापारियों की स्थिति को लेकर रियाज कहते हैं, सेब उगाने वालों ने 27 सितंबर तक फल तोड़े ही नहीं थे। इसके बाद सरकार ने कहा कि उनके फल नेफेड के तहत खरीदे जाएंगे। ये एक अच्छी पहल थी क्योंकि किसानों को अपने घर से ही माल बेचने का मौका मिल रहा था। इस स्कीम के तहत पहले इक्यावन रुपये फिर चौंसठ रुपये कीमत लगाई गई, लेकिन किसानों के लिए ये कीमत आकर्षक नहीं थी। इसके बाद फल व्यापारियों के सामने सुरक्षा को लेकर समस्याएं भी आईं क्योंकि संदिग्ध बंदूकधारियों ने कई लोगों को मार दिया। ऐसे में बीस हजार डिब्बे यहां से निकल ही नहीं पाए और लोगों ने स्थानीय स्तर पर ही उन्हें बेचा। ऐसे में जब आप पूरे हालात को देखते हैं और कड़ी से कड़ी मिलाते हैं तो स्थिति सामान्य नज़र नहीं आती है। ऐसे में इस स्थिति को सरकार किस तरह सामान्य बता रही है, इसे लेकर सरकार और स्थानीय लोगों के बीच टकराव की स्थिति है।